भोजपुरी सिनेमा और म्यूजिक इंडस्ट्री इतनी बड़ी हो गई है कि अब बॉलीवुड, साउथ और टीवी की फेमस हीरोइंस भी भोजपुरी की तरफ रुख कर रही हैं। और साल 2022 में इस मामले में सबसे खास रहा। इस साल भारत की अन्य फिल्म इंडस्ट्री से कलाकार तो भोजपुरी में आए ही, विदेशों से भी कलाकार भोजपुरी में काम करने आए। विदेशी मॉडल्स और एक्ट्रेस ने इस साल भोजपुरी में डेब्यू किया। इस साल टीवी सीरियल में अच्छा खासा नाम कमाने वाली, पूरे देश में पहचानी जाने वाली हीरोइंस भी भोजपुरी में काम करने आई। फेमस और ब्लॉकबस्टर टीवी सीरियल शो देवों के देव महादेव की हीरोइन जो पार्वती के किरदार में नजर आई थी, वो इस साल भोजपुरी में एंट्री मारी। उन्होंने पवन सिंह के साथ उनके गाने में एक्टिंग की और यह देखकर पवन सिंह की स्टेज से कही उनकी बात याद आ गई कि आपने जिसे सोचा नहीं होगा उस हिंदी, पंजाबी और साउथ के कलाकार को मैं भोजपुरी में लाऊंगा और उन्हें नचवाऊंगा। और यह सब बात अब सच साबित हो रही है। भोजपुरी सिनेमा का कद अब दिन प्रतिदिन बढ़ता जा, जा रहा है और इस साल इंडस्ट्री में काफ़ी बड़ा बदलाव देखने को मिला है। यहाँ टीवी से लेकर साउथ एक्ट्रेस तक काम करने आ रही हैं। हिंदी गानों का भोजपुरी वर्जन बन रहा है। हिंदी की सभी बड़ी म्यूजिक कंपनियां भोजपुरी में की तरफ रुख कर रही हैं, भोजपुरी में काम कर रही हैं। जिस भोजपुरी को कहानी ना होने के लिए, कहानी कॉपी करने के लिए बदनाम किया जाता था, वह इस साल अब भोजपुरी में नए कॉन्सेप्ट पर फिल्में बना रही हैं। फिल्मों से सामाजिक संदेश देने की कोशिश की जा रही है। भोजपुरी का हर बड़े हीरो, वो पवन सिंह हो, खेसारी लाल यादव हो, निरहुआ हो, सबकी ऐसी फिल्में इस साल आई और ऐसे कई बदलाव देखकर भोजपुरी के फैंस को गर्व महसूस हो रहा है। आज के वीडियो में हम उन फीमेल स्टार्स की बात करेंगे जिन्होंने साल 2022 में बाहर से आकर भोजपुरी में एंट्री मारी है। पर उससे पहले नमस्कार, Jhamajham Bhojpuri देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी विशाल खड़े हैं। इस साल दूसरी इंडस्ट्री से आकर भोजपुरी में डेब्यू करने वाली कलाकारों की हमारी लिस्ट में सबसे पहली एक्ट्रेस है पूजा बनर्जी। पूजा स्टार प्लस की सुपरहिट सीरियल देवों के देव महादेव में नजर आई थी। वह इस सीरियल में पार्वती के किरदार से घर घर में फेमस हो गई थी और इस साल एक्ट्रेस पूजा बनर्जी ने भोजपुरी में एंट्री मारी है। उन्होंने भोजपुरी में करियर की शुरुआत पवन सिंह के छठ गीत उगी सूरजदेव से किया। इसमें दोनों कलाकारों की केमिस्ट्री को काफ़ी पसंद किया गया था और छठ के वीडियो में पूजा को देखकर लगा ही नहीं कि वो बिहार से बाहर की कलाकार है और छठ पर्व से अनजान है। वो पवन सिंह की पत्नी के रोल में दिखी थी जो छठ कर रही थी और एक नए और छोटे से चैनल पर आया पूजा और पवन सिंह का यह गाना बहुत जल्द 10 मिलियन व्यूज के आंकड़े को पार कर गया था, जो किसी भी छठ गीत के लिए बहुत बड़ी बात होती है। इसके बाद लिस्ट में दूसरी एक्ट्रेस है नम्रता मल्ला। एक्ट्रेस नम्रता मल्ला एक प्रोफेशनल डांसर, कोरियोग्राफर और मॉडल हैं। वो कई हिंदी, पंजाबी, हरियाणवी गीतों में नजर आ चुकी हैं। साथ ही सोशल मीडिया पर भी नम्रता खूब फेमस हैं। उनके डांस वीडियोज यूट्यूब पर खूब वायरल है। नम्रता ने इस साल खेसारी लाल यादव के साथ गाना दो घूंट से करियर की शुरुआत की थी। इसके बाद उन्होंने पवन सिंह के साथ लाल घाघरा और खेसारी के साथ तबला में शानदार परफॉर्मेंस करके सभी का दिल जीत लिया था। नम्रता अभी भोजपुरी की चर्चित हीरोइंस में से एक बन चुकी हैं और आगे भी उनके कई नए गाने आने वाले हैं।
इसके अलावा साउथ एक्ट्रेस मेघा श्री ने भी इस साल भोजपुरी में डेब्यू किया। मेघा श्री ने खेसारी लाल यादव की फिल्म में उनकी लीड हीरोइन बनकर एंट्री मारी थी। उनकी पहली फिल्म थी बोल राधा बोल। खेसारी के साथ मेघाश्री की अच्छी जोड़ी जमी थी, दर्शकों को उनकी केमिस्ट्री पसंद आई। फिल्म सिनेमा घरों में काफ़ी ब्लॉकबस्टर हिट रही थी। इसके अलावा एक और बाहरी एक्ट्रेस प्रियंका खेरा ने भोजपुरी में एंट्री मारी। प्रियंका ने पवन सिंह के साथ भोजपुरी इंडस्ट्री में डेब्यू किया। प्रियंका पंजाबी एक्ट्रेस और मॉडल हैं। प्रियंका ने पवन के साथ पवन का चर्चित सैड सॉन्ग याद आती नहीं से भोजपुरी में डेब्यू किया था। यह एक हिंदी सॉन्ग था जिसे बॉलीवुड के प्रसिद्ध म्यूजिक डायरेक्टर सलीम सुलेमान ने बनाया था। इस गाने को पवन सिंह ने बहुत खूबसूरती से आवाज़ दी थी और गाने के वीडियो को जो प्रियंका और पवन की जोड़ी थी काफ़ी अच्छी लगी थी। इसके बाद एक और पंजाबी एक्ट्रेस सृष्टि तारे ने पवन सिंह के साथ ही भोजपुरी इंडस्ट्री में एंट्री मारी। पवन सिंह की म्यूजिक वीडियो जिंदगी से सृष्टि ने भोजपुरी में डेब्यू किया। यह गाना भोजपुरी हिंदी मिक्स लिरिक्स वाला सॉन्ग था जो काफ़ी हिट रहा और आज भी सुना जाता है। गाने में सृष्टि के साथ पवन की केमिस्ट्री काफ़ी पसंद की गई। इसके अलावा एमटीवी के शो स्प्लिट्स विला से प्रसिद्ध हुई एक्ट्रेस अर्शिया अर्शी ने भी इस साल भोजपुरी में एंट्री ली। अर्शिया अर्शी ने म्यूजिक वीडियो नथुनिया से डेब्यू किया था। इसके बाद वो बंधु 2.0 में खेसारी के साथ नजर आई। इसके अलावा वो पवन सिंह की फिल्म बॉस में भी नजर आई थी और इन दोनों कलाकारों के साथ उनकी जोड़ी खूब जमी। इसके अलावा इस साल दो विदेशी मॉडल और एक्ट्रेस ने भी भोजपुरी में एंट्री ली। पहली है आर्मीनिया की मॉडल सेदा याज्ञन। सेदा ने खेसारी लाल यादव के साथ उनके म्यूजिक वीडियो उनके दिल में से भोजपुरी में डेब्यू किया था। वो खेसारी के साथ और भी कई गानों में नजर आ चुकी हैं। और सेदा के अलावा मरियन देवत्यान ने भी, जो एक रूसी मॉडल है, इस साल भोजपुरी में डेब्यू किया। उन्होंने खेसारी लाल यादव के ये गाने आशिक में काम किया। खेसारी के साथ उनकी जोड़ी भी काफ़ी अच्छी लगी थी। बाकी आपको हमारी यह वीडियो कैसी लगी कमेंट करके हमें अपनी राय जरूर बताइएगा। Jhamajham Bhojpuri देख रहे थे आप। भोजपुरी इंडस्ट्री से जुड़ी अन्य खबरों के लिए हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।